इससे बड़ी केस स्टेडी मैंने आज तक नहीं बनाई जिस रतन टाटा की हम सब पूजा करते हैं जिस रतन टाटा की दर्या दिली की Employee Welfare Schemes की पूरी दुनिया में चर्चा होती है उस रतन टाटा को रतन टाटा किसने बनाया? किसने विजन भरा, किसने इंस्पायर किया आज हम बात करने जा रहे हैं उस रतन टाटा के बेटे की ध्यान से सुनना उस रतन टाटा के बेटे की जिसने रतन टाटा को रतन टाटा बनाया गुत्थी बाद में सुल जाएंगे पहले इतने फरस्ट सुनो जितने फर्स्ट आज तक आपने नी सुने होंगे और जितने मैंने नी सुने हिंदूस्तान का पहला पाइलेट लाइसेंस 1929 में इस शक्षियत को मिला भारत की पहली कॉमर्शियल एरलाइन 1932 में इस व्यक्ति ने लगाई और उस एरलाइन को अल्टिमेटली भारत सरकार ने लिया आज तक हिंदूस्तान के इतिहास में किसी उद्योगपती को भारत रत्न नहीं मिला पहले उद्योगपती जिनोंने भारत रत्न पाया वो जेयाडी टाटा पहला कैंसर होस्पिटल अरे पूरे देश में किसी को कैंसर हो जाये तुरंद बोलता है टाटा चलो टाटा चलो देश का पहला cancer hospital लगाया J.R.D. Tata ने जिस nuclear bomb की हम बात करते है देश का पहला nuclear bomb पहला पोखरन का nuclear report अरे उसकी जड़े किस ने लगाई देश में पहली बार scientist के लिए special research center खोला homie bhabha के साथ मिलकर Tata Institute of Fundamental Research लगाने का काम करने वाले शक्स J.R.D. Tata कितने फस सुना हूँ इतना excited हूँ शब्द नहीं मेरे पास हिंदुस्तान के जितने भी workers है न खासकर industrial workers फूजा करनी ची आपको इस शक्स की क्योंकि देश में पहली बार 8 घंटा working किस ने पैदा किया J.R.D. Tata ने Provident Fund for Workers किस ने पैदा किया J.R.D. Tata ने और इनके बाद भारत सरकार ने इसको कंपल्सरी किया अरे क्या बताओं आपको J.R.D. सर जैसा निडर उनके जैशा देश भक्त द्योगपती भारत के इतिहास में पैदा नहीं हुआ क्यों जानते हैं आजादी के पहले British सरकार ने एक दिन कहा आज के लालच में लेता कोई और होता तो डर के लेता लेकिन क्या कहा J.R.D. सर ने नहीं चाहिए आपका आवाड क्योंकि वो आजादी के पहले का वक्त था आज आप से कहना चाहता हूं J.R.D. Tata सर जैसा देश भक्त उनके जैसा सहासी उनके जैसा विजणरी उनके जैसा इनोवेटिव उनके जैसा समाज से भी उनके जैसा खाटी बिजनेसमेन आज तक हिंदुस्तान के इतिहास में पैदा नहीं हुआ और आज के जितने भी लोग जिनको हम सलाम करते हैं सब उनके आगे बौने हैं ऐसी ऐसी कहानिया सुनाऊंगा आज आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे एंड तक देखना कहीं मत जाना अपने परिवार और अपनी टीम के हर सदस्य को दिखाना क्योंकि ये केस स्टेडी सम के भीतर आग लगा देगी आग मज़े से जे आडी टाटा साब का बच्पन फ्रांस में बीतरा था पिता थे रतन जी दादा भाय टाटा और मदर थी सुजैन जो की फ्रेंज सिडिजन थी अब वहाँ पर जे आडी टाटा साब के बड़े बड़े सपने थे केम्बरिज जाओंगा इंजिनेरिंग करूंगा घर में ग्रामार सीखते एकदम सुपर लगजरी जिंदगी अचानक फ्रांस में एक रूल बना रूल क्या था बीस साल के हर व्यक्ति को फ्रांस की आर्मी जोईन कर रही है अब यह फस गए मजबुरी में आर्मी जोईन करना पड़ा बारा महीने आर्मी में सर्व किये और उसके बाद सोचे अब जाओंगा केम्बरिज और इतने में पापा ने पूरे प्लान पे पानी फिरते हो वाला डिकरा चल इंडिया चल और डिकरा को इंडिया लोटना पड़ा अब आप सोचिए, चार देश में आदमी पढ़ा लंडन में पढ़ा, यहने बृते फ्रांस में पढ़ा, जापान में पढ़ा, इंडिया में पढ़ा मेट्रीकुलेशन के आगे नहीं पढ़ पाए चार देश में पढ़के मेट्रिक में पढ़ाई खतम करनी पड़ी और फ्लाइट की लेंडिंग कहा हुई फ्रांस की वादियों से निकल के बिहार के जमशेतपूर में तब जमशेतपूर बिहार में था बिहार के जमशेतपूर में उसकी लेंडिंग हो गए अब जब लेंडिंग हुई तो हमरा भी जो निहाल है वो बिहार का है तो बिहार जो है अपने आप में हर आदमी को सब कुछ सिखा देता है हम पूरे बच्पन हर साल एक महिना बिहार में रहें तभी आज कोई भी मुसीबत आए न डरते हैं न घबराते हैं किसी से भी लड़ जाते हैं अब बिहार में लेंडिंग हुई अब सुचा भई मैं तो टाटा हूँ फ्रांस से आया हूँ पड़ा तगड़ा ओफिस में बैठ हूँगा पहले दिन से जमशेदपूर पहुँचे तगड़ा ओफिस लग्जरी चेयर नए स्टूल वहाँ पे कंपनी में जो जी एम थे मिस्टर पीटरसन उनके बाहर स्टूल पे बैठना पड़ा आने जाने वालों का रिकार्ड रखना पड़ा डाग कलेक्ट करनी पड़ी अनपेड स्टाफ उनको पहली बार समझाई जमीन क्या होती है यहने टाटा गुरूप पहले से भरता है पहले से विनम्रता भरता है ऐसे ही पैदा नहीं होता उसके बाद जी एडी साब ने सोच चलू वाई अब मेरा प्रमोशन होने वाला है और गजब के प्रमोशन वा हो उनका प्रमोशन का हुआ और Mhm की बार उनको मिली उसी जॉन पिटर संग के कमरे का एक छोटा सा डैसалась वहिं पर लोगों के साथ सोणा वह पर लोगों के साथ खाना उससे उन्हों 창ा अष्ट कि वर्कर क्या सोचते हैं इस योग सका पैसे की कीमत क्या हुथी और 22 साल के अचाना के एम न्युकर और जब दिहान धुआ तो मजबूरी में इनको इतनी यंगेज में टाटा संस का फुल टाइम डेरेक्टर बनना पड़ा पूरे परिवार का मुखिया बनना पड़ा उन्हों अपनी जिम्मेदारियों से मूह नहीं चुराया इन्होंने बहाना नहीं मनाया इतनी कम उम्र है अभी तो मेरे को कुछ नहीं आता मेरी तो खेलने की उम्र है कुछ नहीं जिम्मेदारी समभाल लिए आप मेंसे किसी के उपर भी जिम्मेदारी आ रही न समझना भगवान ने आपको चुना है उस जिम्मेदारी को उठाने के लिए दोस्तों मैं 34 साल के उम्र में बिना उफ किये इतने बड़े और्गिनाइजिशन को फ्रंट से लीड करना इतना बड़ा विजन देखना और लाखों एम्पलोईस को अपनी संतान की तरह प्यार करना ये थे JRD टाटा आज आपसे ये कहने का मन नहीं है कि पूरा वीडियो देखना क्योंकि नहीं देखोगे न तो आज आप मिस करोगे अफसोस करोगे इतने बड़े महानायक से आपका परिचे नहीं होगा बाइदवे लर्निंग में यकीन रखते हो तो तो तीन सो से जादा लाइफ और बिजनेस के अदभूत वीडियो खुजवल पार्टने यूट्यूब चैनल पर है आपका स्वागत जब हम एच्यूमेंट्स की बात करते हैं कौन सी लाइन यूज़ करते हैं लेकिन जियाडी टाटा अरे उनके लिए इवन स्काई वाज नॉट दा लिमिट इसलिए उनको फादर आफ पॉडर्न एविएशन कहते हैं समय से कितना आगे था वो शक्स यदि आज आप प्लेन में बैठते हैं यदि आज आप आस्मान में प्लेन को देखते हैं तो उसका सारा श्रे सिर्फ जियाडी टाटा को जाता है 1932 में पहली बार कराची से मुंबई वो एक छोटा सा एयर मेल प्लेन उडा कर लेके आ है 1938 में JRD Tata ने domestic airline मनाई लोग क्या कहते थे बहुत खर्चिला काम है अरे विमान यात्रा खूद इतनी महंगी हिंदुस्तान में नहीं चलेगी लेकिन JRD Tata कहते थे यदि दुनिया को मैच करना है यदि देश को world leader बनना है यदि हिंदुस्तान को global होना है तो हिंदुस्तान में airlines चाहिए और देखती देखते 1947 में उन्होंने international airlines बना दी दोस्तों कोई व्यक्ति कितना perfectionist हो सकता है आज आप एक business होना रहे आपसे पूछता हूँ क्या आप अपने office का toilet साफ कर सकते हैं कमोड साफ कर सकते हैं नहीं करेंगे न आपने क्या बात कर रहे हो पाटनी जी लेकिन एक विमान यात्रा की कहानी बताता हूँ एक flight take off के लिए तयार हो रही थी और उसके कमोड की cleaning की जा रही थी JRD टाटा अचानक वहां पहुँचे हैं उन्हें लगा ठीक से नहीं हो रहा है can you believe it JRD टाटा ने क्रू के साथ मिलकर कमोड क्लेन किया एक बार एक काउंटर पर पहुँचे हैं काउंटर पे थोड़ी धूल लगी थी चारों तरफ उन्होंने देखा एक डस्टर मांगा उठाया पूरा धूल को साफ करने लगे क्यों न करते प्रेमी का थी भाई ये एरलाइन्स उनका रोमांस था और कहते जितना बड़ा आदमी हो जितने बड़े सपने हो मुश्किले भी उतनी बड़ी होती है एक तरफ उनकी माशुका थी विमान और दूसरी दरफ उनके खास दोस्त पंडित नहरू जो बार-बार कह रहे थे देश को देदो देश को देदो फाइनली देश के लिए जियाडी टाटा ने अपनी माशुका को डैवोर्ज दे दिया लेकिन अच्छा काम क्या हुआ 1977 तक जियाडी चेर्मेन बने रहा है और इस पिरेड में वो वा जिसको सुनके आज ऐसे देखने का मन करता है क्या हुआ एयर इंडिया दुनिया में टॉप थी में आई एयर इंडिया दुनिया में टॉप थी ओ, unimaginable और अभी ऐसे क्यूं क्योंकि ये हजारो करोड हम taxpayers का लेती है और उसके बावजूद इसके operations में हमेशा question mark लगा होता है दोस्तों वो सपना वहाँ टूट गया वहाँ छूट गया और उसी सपने को अभी हाल में रतन टाटा साब ने पकड़ा और विस्तारा बनाई सिंगापूर एरलाइन्स में स्टेक लिया क्योंकि बड़े लोग जब सपना देखते हैं न वो कभी ना कभी कैसे ना कैसे उसको पूरा करते है हर दिन मैगजिन खोलता हूँ, फोटो देखता हूँ फलाओ द्योक पती का इतना बड़ा बंगला, इतना बड़ा विला, इतना बड़ा प्लेन इतनी कारों के फ्लीट, इतना बड़ा याड, ऐसा आईलेंड, ऐसी शादी तो भाई J.R.D. टाटा का भी कुछ तो बड़ा होना ची क्योंकि आखिर देश के सबसे बड़े आदमी थे टाटा ग्रूप की चेर्मेंन थे भाई अब उनका जो आफिस था उस ओफिस का हाल ये था जिसमें सारे सेलिब्रिटी आते थे, मिनिस्टर आते थे दुनिया जहान के उद्योगपती, वियाईपी आते थे एक दिन धीरे से, सारे स्टाफ धीरे से टाटा साब के पास जाके गयते सर, ये परदे कितने भेड हो गए है, चेंज करा लिजे, सर सोफा कबर देखिए, फट गया है, इतने वियाईपी लोग आते सब के खूब दबाओ के आगे टाटा साब एक बर राजी हो गए, उन्होंने अपने सेकरेटरी को बोला, चलो आज खरीदी करके आते अवर उनके वाज परमानेट गलाल रंग का का खरीटर रहता था लेके बजार चले गया है, सोफे का कपड़ा देखने गंटा घुमते रहे जबार दास्ता दफूश शॉपिंग की जिसका बिल बना जीरो जोकि जे आडी टाटा कुछ नहीं खरीट पाए उनके अनुसार इतना पैसा मैं अपनी लगजरी में कैसे लगा सकता हूं और जिंदगी भर जे आडी टाटा उसी आफिस में रहे उनके जा यदि सिम्पिज का अद्वूत उधारन देखना है तो आप जिया डी टाटा को देखिए और वही सिंपिशी मेरे दोस्त आज के रतन टाटा जी आया है और जब मैं कहता हूँ रतन टाटा को रतन टाटा रतन टाटा के बेटे ने बनाया तो आपके दिमाग में गड़ मंगड़ हो जाता है लेकिन सचाई है यह जियाडी टाटा के पिता का नाम था रतन टाटा और उस जियाडी टाटा ने अपने सारे विजन को अपने सारे गुन को अपने सारे संसकारों को बिल्कुल रतन टाटा के अंदर डाल दिया चलिए थोड़ा रेट्रोज में चलते है 90's में चलते है 90's में एक लड़की अपने घर पर बेटे सुबा सुबा अगबार पढ़ रही है और हाँ इस कहानी से ये समझाएगा हिंदुस्तान की आधी आबादी के लिए इंजिनियरिंग कैसे खुली तो सुबा सुबा एक का एड है जिसमें लिखा है डेवलपमेंट इंजिनियर्स रिक्वाइड लड़की खुश भई फ्रेशली डिगरी हासिल की थी जौब की एड नजर आ रही है लिकिन जैसे ही नीचे पढ़ा लिखा है लेडिस केंडिडेट्स टू नॉट अपलाई और लड़की का दिमाग की कमपनी है सोसाइटी में चेंज लाने वाली कमपनी है इनोवेटिव कमपनी है यदि आप फिमेल्स को मौका नहीं देंगे तो कौन देगा जहाड़ी टाटा साब के पास पोस्ट कार्ड पहुंचा देखा आग बबुला बुला पूरी टीम का आओ बैठो यहां पर क्यों बाई तुम लोगों ने लेडीज इंजिनियर्स को इसमें पर्मिट क्यों नहीं किया बोले सर आटो मोबील कमपनी है रात की शिफ्ट हो सकती है दिन की शिफ्ट हो सकती है चारों तरफ सारे मर्द हैं मेल्स हैं सर गडबड हो जाएगी और जे आडी टाटा यह सुनकर अप की आज अपॉइंटमेंट लेटर जारी कीजिए और उस दिन जिस लड़की को जॉब मिला जिसमें जे आरडी को पोस्ट कार्ड लिकने का सहास किया कौन थी वो लड़की इन फोसिस के फाउंडर की पतनी मिसे सुधा मूर्ती जो अपने आप में देश की बड़ी समास सेव दर्वाजे खोल दिये यदि आज आप कहीं जॉब कर रही हैं यदि आप डे नाइट की शिफ्ट कर रहे हैं यदि आप पुर्षों के साथ यूँ कंदे से कंधा मिला कर काम कर रहे हैं तो आपको इस वक्त जे आरडी टाटा को खड़े होकर सेल्यूट करना चाहिए जे आडी टाटा की सबसे बड़ी खासियत क्या थी पहले highly qualified highly talented लोगों को employ करो क्योंकि मीडियो कर लोग कभी बड़ा organization खड़ा नहीं कर सकते उनके भरोसे कभी बड़े सपने हासिल नहीं किये जा सकते और जिन employees को लो उनको बोलने की आजादी दो उनको गूंगा उनको puppet बना कर मत रखो भले वो विचार कितने भी विरोधी क्यों नहीं और उन्होंने 70s में किसको hire किया डॉक्टर जे जे इरानी को कहा steel division head करो और साथ साथ बोला एक काम करो जापान जाओ क्योंकि जापान की technology क्या थी USA योरोप से बहुत आगे चल रही अब जे जे इरानी जापान चले गए चार अपते का trip था चार अपते जे जे इरानी ने एक एक steel plant देखा एक एक furnace देखी एक एक rolling mill देखी लोट क्या है अपने जे आडी साब बहुत excited बोले बोलो जे जे अब जे जे चुबबट है जे आडी ने का बोलो भाई बोले सर ट्र बहुत अच्छी रही हमने अध्भूत प्लांड देखे हमने देखा हर 10 साल में जापानी क्या करते हैं प्लांड को तोड़ देते हैं और नया प्लांड बना देते हैं तो फिर जे जे शान्त अब जे आडी ने बोलो ना भाई क्या देखकर आयो तुमको किस चीज के लिए सर बोल दूँ अरे बोल दो और डॉक्टर जे जे इरानी ने बोलना शुक है सर हमें भेजने से ज्यादा अच्छा होता आप फाइनेंस टीम को भेज देते हैं जे आडी टाटा देखने लगे क्यो भाई टेकनिकल टीम करेगी कि फाइनेंस टीम करेगी नई सर प्राब्लम यह है कि फाइनेंस टीम के पास जब भी प्रपोजल भेजो वो बोलते बांबे में पैसा नहीं एक नहीं दो नहीं पचास प्रपोजल भेजे चाह चुके हैं अब जे आडी टाटा थोड़ा तमता मारे थे और उसके बाद जे जे इरानी क्या कहते हैं सर ऐसा ही चलता रहा तो एक दिन हमको टाटा स्टील को म्यूजियम में कनवर्ट करना पड़ेगा और आप और हम दर्वाजे पे खड़े हो के टिकट मेचेंगे हाओ टाटा स्टील का म्यूजियम देखो और इतना सुनने के बाद आज का कोई अडियल उद्योगपती होता ना कहता इतनी भत्तम प्रिजी से बात कर रहे हो यूर फायाड लेकिन वहां क्या परिणाम हुआ विदिन सम टाइम वहां पर पोर्टुगल से नई ब्लास्ट फरनेस आ गई और आदेश जारी हुआ टाटा स्टील को मॉडरनाइस किया जाए सवाल यह है क्या आप अपने एंप्लोईस को इतने इसकी परमिशन दे सकते हैं क्या आप इतने हेल्दी डायलक्स को प्रमोट कर सकते हैं क्या आप और स्पोर्ट ऐसी डिजन मेकिंग कर सकते हैं क्या आप इतना बड़ा क्रिटिसिजम जहल सकते हैं यदि आप जहल सकते हैं तो शायद आप में भी थोड़ा सा इतना सा परसें देड़ हज्यार करोड से जादा, एक छण में बिना सोचे डोनेट कर दिया, ततकाल 24 क्रायोजनिक टेंकर लगाए, ताकि फॉरें से लिक्विड ऑक्सिजन लाई जा सके, लेकिन इसकी जड़ों में चलते हैं, जब इंडिया चाइना वार सिर पर खड़ा था, देश में हाहा कार मचा था, जे आडि टाटा महानायक की तरह उट खड़े वे, क्या किया उन्होंने, उस वक्त उन्होंने भारत सरकार को बोला, आप युद में उतरो, आपको फोर विल मिलिटरी ट्रक जितने चाहिए, टाटा बना कर देगा, उस समय 30 लाग की बहुत बड़ी कीमत थी, टाटा का एंपायर आज जितना बड़ा नहीं था, लेकिन उस समय भी उन्होंने 30 लाख रुपे प्राइम मिनिस्टर डिफेंस फंड में दिये, और सबसे बड़ी बात, जिसको बताते हैं मैं फीतर से सुपर एकसाइटेड हूँ, या यू कहले, थोड़ा सा पशोपेश मे कैसे कोई कर सकता है, उन्होंने अपने एंपलाई से कहा, जिसको युद्ध लड़ने जाना है, जा सकता है, जो इस वक्त सेना में किसी भी किसम की डाइरेक्ट इंडारेक्ट सहवा देना चाहता है, दे सकता है, आपकी सेलरी टाटा ग्रूप चालू रखेगा, आपको मिलन वाली एक भी फैसिलिटी में कमी नहीं आएगी, सचे देश भक्त, ये टाटास का जन्म कोई एक दिन, एक महीने, एक साल, एक दशक में नहीं हुआ, ये सेकडो साल की कहानी है, तब जाकर टाटा जैसा फेत, टाटा जैसा ट्रस्ट पैदा होता है, और जिस फिलोसफी से ज पहले रहेगा, कमपनी सेकेड, देश के बाद आएगी, कमपनी हमारा संस्तान, हमारा संक्तन, हमारा इंस्टिटूशन, हमारा ओर्गनाइजिशन, और सबसे लास्ट में इंडिविज्वल, यदि आप एक एंपलॉई है, तो आज के बाद अपने मैं के पहले अपने ओर्ग से कहना चाहता हूँ, अपने ओर्गनाइजिशन के पहले देश को रखिए, ताकि जब देश में कोविड जैसी कोई विविदा है, जब देश में जंग जैसे कोई हलाद बने, उस वक्त आप अपना प्रॉफिट ना देखें, उस वक्त अपनी सारी ताकत, अपने सारे संसा अपनी सारी बुद्धी, अपना सारा गर्च देश के लिए लगा देए, ताब जाके जीयार इड़ी टा-टाक है, इतना साign, आपके लिए कर दो है झाल झाल